दिल्ली से सटे गाजियाबाद के इंदिरापुरम थाना इलाके में वसुंधरा के पास आरोग्य हॉस्पिटल के बराबर में स्विफ्ट गाड़ी में एक व्यक्ति का शव मिलने से सनसनी फैल गई। शव मिलने की सूचना मिलते ही पुलिस टीम मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मृतक व्यक्ति की पहचान बिजनेसमैन हर्षवर्धन के रूप में हुई है। पुलिस पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आधार पर ही मौत के कारण स्पष्ट होने की बात कह रही है। दरअसल शनिवार को दिन निकलते ही इंदिरापुरम थाना इलाके में पुलिस कंट्रोल रूम को सूचना प्राप्त हुई कि वसुंधरा के पास आरोग्य हॉस्पिटल के बराबर में एक कार में व्यक्ति का शव पड़ा हुआ है। शव पड़ा होने की सूचना प्राप्त होते ही आनन फानन में पुलिस टीम मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पहचान के प्रयास में जुट गई। शव के पास से मिले कागजात के आधार पर मृतक की पहचान हर्षवर्धन के रूप में हुई है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और पूरे मामले की जांच पड़ताल की बात कर रही है।
देखिए, आज सुबह वसुंधरा के आरोग्य हॉस्पिटल के सामने खड़ी एक स्विफ्ट कार में एक व्यक्ति अचेतावस्था में होने की सूचना हमारे इंदिरापुरम थाने पुलिस को मिलती है। तत्काल मौके पर जब पुलिस पहुंचती है, गाड़ी का दरवाजा खोला जाता है तो एक व्यक्ति अंदर से निकलता है जिसकी उम्र लगभग 30 से 35 वर्ष थी। उनके शरीर पर कोई भी जाहिरा चोट के निशान नहीं थे, लेकिन उनके मुंह से झाग आ रहा था। तत्काल जब गाड़ी के नंबर को हम लोगों ने अपने ऐप पर चेक किया तो इनका पता दिल्ली का मिला। दिल्ली में जब पता किया गया तो इनका पता चला कि यह वसुंधरा में ही ये लोग अभी निवास कर रहे हैं। इनका परिजनों की हम लोगों को पता चल चुका है, परिजनों को सूचित किया जा चुका है। उनके आने के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। इसमें पोस्टमार्टम के उपरांत ही इनके मौत का कारण पता लग सकेगा।
जैसा कि सर हॉस्पिटल के सामने सीसीटीवी लगे हुए हैं, उनको चेक किया जाएगा या अभी?
जी बिल्कुल, इसमें हम लोग सारे एंगल्स पे जांच कर रहे हैं कि इनके मौत का कारण क्या रहा है। सीसीटीवी देखी जा रही है, उसके साथ साथ पोस्टमार्टम रिपोर्ट का भी इंतजार किया जा रहा है।
सर, परिवार की तरफ से कोई तहरीर वगैरह आई है अभी तक?
जी अभी नहीं, परिवार की तरफ से कोई भी तहरीर अभी प्राप्त नहीं हुई है।
पहचान किसके रूप में है?
पहचान इनकी हर्षवर्धन के रूप में हुई है, जो कि हमारे वसुंधरा के निवासी बताए जा रहे हैं।